भारत_मुक्ति_मोर्चा और बहुजन_क्रांति_मोर्चा के तमाम साथियों को, जो पहलवान दिल्ली में न्याय मांगने के लिए बैठे हुए हैं, उनका समर्थन करने के लिए नेशनल मीडिया में पहलवानों की खबरें चल रही है और पहलवानों का आरोप है कि भाजपा के सांसद जिनके खिलाफ उन्होंने एफआईआर दाखिल की, बहुत दिन तक वो एफआईआर पुलिस वाले करने के लिए राजी नहीं थे। सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद वो एफआईआर दाखिल हो सकी। इससे पता चलता है कि भाजपा के सांसद का रसूख कितना ज़्यादा है और भाजपा केंद्र सरकार किस तरीके से उसको बचाने में लगी हुई है, इससे पता चलता है। तो जिन महिला पहलवानों ने देश का नाम सारे दुनिया में रोशन करने का काम किया, उनके साथ इस तरह का गंभीर व्यवहार, गंभीर अनुचित व्यवहार और नाबालिग लड़की के साथ भी ऐसा हुआ, ये सुनकर, ये देखकर मैं हैरान हूँ। और सरकार का रवैया या पुलिस का रवैया इतना गंभीर कानून का उल्लंघन करने वाला है कि देश में कानून का राज चल रहा है या नहीं चल रहा है, ऐसा लग रहा है। इसलिए मैं भारत_मुक्ति_मोर्चा और बहुजन_क्रांति_मोर्चा के तमाम साथियों को, जो पहलवान दिल्ली में न्याय मांगने के लिए बैठे हुए हैं, उनका समर्थन करने के लिए 31 राज्यों के और 567 जिलों के कार्यकर्ताओं को ये निर्देश देता हूं कि वो जिलाधिकारी को इसके लिए ज्ञापन दे दे। यदि इस ज्ञापन के बाद जिनके ऊपर आरोप लगाया गया है और गंभीर किस्म का आरोप है, उनको अरेस्ट करके जांच करने की बात वो कर रहे हैं। ये कोई अनुचित मांग नहीं है, उसका हम समर्थन करते हैं और इसके लिए सारे जिलाधिकारी कार्यालय में ज्ञापन देने के लिए निर्देश दिया जाता है। यदि इसके बाद उचित कार्रवाई नहीं की जाती है तो हम लोग निश्चित रूप से धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम करेंगे और वो भी सारे देश भर में करेंगे। अब मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, और अगर आगे और कोई बड़ी कार्रवाई करने की ज़रूरत हुई तो हम ये भी करने के लिए तैयार है।